हेलो दोस्तों, hindikibindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए EMRS TGT की जो वैकेंसी आई है उसका syllabus मैं लेके आई हूँ। तो आज के इस वीडियो में आप सभी को जनरल जो टॉपिक है उसका syllabus प्लस हिंदी का syllabus, दोनों ही syllabus जो है आज मैं आपको देने वाली हूँ इस वीडियो में। तो चलिए देखते हैं इसका syllabus क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न, एप्लीकेशन फ़ी और अदर डिटेल्स मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में दे दिया था और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से उस वीडियो को देख लीजिएगा, जहां आपको इस परीक्षा से संबंधित अन्य जानकारी मिल जाएगी कि इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, फ़ी कितनी लगेगी, सीट्स कितनी है। तो ये सारी जानकारी आपको मेरे पिछले वीडियो में मिल जाएगी। आज हम syllabus के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले TGT में जो जनरल पेपर है उनका syllabus क्या है। तो जनरल अवेयरनेस आपको पढ़ना है, जिसमें आपको जनरल नॉलेज और करंट अफेयर पढ़ना है with special emphasis in the field of education. यानी कि कहने का मतलब यहाँ ये है कि आपको जनरल नॉलेज और करंट अफेयर पढ़ना है, उसमें भी आपको जो शिक्षा संबंधित जो चीज़ें आई हुई है करंट अफेयर में, वो चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक है। तो यानी कि आपको पूरा का पूरा या बहुत ज़्यादा इसमें नहीं पढ़ना है। जो स्पेशली एजुकेशन से संबंधित, शिक्षा से संबंधित जो भी चीज़ें आई हुई है करंट में, उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि 10 क्वेश्चन जो है आपके इससे पूछे जाएंगे, तो ज़्यादा अच्छा है कि इन चीज़ों पे आप फोकस करेंगे। अगला है रीजनिंग एबिलिटी, यानी अब रीजनिंग से क्या-क्या चीज़ें आएंगी, पजल और सिटिंग अरेंजमेंट आएगा, डाटा सफिशिएंसी आएगा, यानी कि सिटिंग का जो अरेंजमेंट होता है वो हो गया, डाटा सफिशिएंसी स्टेटमेंट जो आती है, तर्क और आ, कारण वो पूछे जाएंगे, वर्बल रीजनिंग, इनइक्वालिटी यानी असमानता हो गया, ब्लड रिलेशन सीक्वेंसेस जो होते हैं, सीरीज हो गई, डायरेक्शन दिशाएं हो गई, एसर्शन और ये रीज़न हो गया यानी कि ये तर्क और कारण हो गया, वेन डायग्राम हो गया। तो जनरल चीज़ें आपको आसानी से ये उपलब्ध हो जाएंगी। फिर नॉलेज ऑफ आईसीटी यानी कि कंप्यूटर में आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो fundamental of computer system, basics of operating system क्या है, एमएस ऑफिस पढ़ना है, कीबोर्ड के शॉर्टकट्स क्या है और उसका यूज़ क्या है, इम्पोर्टेंट कंप्यूटर टर्म्स पढ़ना है और एब्रीविएशन पढ़ने हैं, कंप्यूटर के नेटवर्क क्या-क्या है, साइबर सिक्योरिटी के बारे में पढ़ना है और इंटरनेट के बारे में आपको पढ़ना है। अब अगला है टीचिंग एप्टीट्यूड। अब शिक्षण अभिक्षमता में आपको क्या-क्या पढ़ना है, इसमें आपको टीचिंग का जो नेचर है, प्रकृति है उसकी क्या है, इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसकी विशेषताएँ क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है और इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, इसकी ज़रूरत क्या है, इसका क्षेत्र आदि क्या है। तो आपको ये सारा बेसिक जो जानकारी होती है शिक्षा संबंधित वो आपको पढ़ना है। Learners characteristics, factor affecting teaching, यानी कि ऐसे कौन से कारण हैं जो टीचिंग को अफेक्ट करते हैं। मेथड ऑफ टीचिंग यानी पढ़ाने के क्या क्या तरीके अपनाए जाते हैं। टीचिंग एड्स, पढ़ाने के लिए क्या क्या एड्स अपनाए जाते हैं। और इवोल्यूशन सिस्टम, इस क्षेत्र में जो भी आ, किया गया है इवोल्यूशन यानी जो इस क्षेत्र में से संबंधित जो कार्य किए गए हैं। फिर इसके बाद पेडागॉजी और केस स्टडी, तो जनरल जो कुछ एक्सपेरिमेंटल टाइप से किए जाते हैं कि जैसे चार वर्ष का बालक है, उसकी आयु इस प्रकार है तो वो ये एक्टिविटी नहीं करता, तो उसके अंदर क्या गुण है, क्या कैसी भावात्मक होना चाहिए। तो ये कुछ एक्सपेरिमेंट टाइप के जो प्रश्न होते हैं ना, केस स्टडी टाइप के, वो आप पढ़ लीजिएगा। फिर इसी के बाद एन ई पी 2020 नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, इसको ज़रूर पढ़िएगा, इससे प्रश्न आएंगे। पाँच नंबर आपका इससे हो गया, दस नंबर आपका इससे आएगा, ठीक है। फिर ये तो पेट वालों के लिए है, तो जो भी पेट से भरेंगे वो ये देंगे। अब बात करते हैं जनरल हिंदी जो आपको पढ़नी है, इसमें आपको संधि, समास, विलोम शब्द, पर्यायवाची, सामान्य अशुद्धियाँ, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। अब यहाँ पे अशुद्धियाँ जो है तो इस शब्द में ही अशुद्धियाँ हैं <laughs> क्योंकि यहाँ पे श लिखना था और यहाँ पे स लिखा गया है, तो इस शब्द में ही हमें अश-, अशुद्धि जो है मिल जाती है। तो सामान्य अशुद्धियाँ जो है आपको ढूंढनी है। वाक्यांशों के लिए एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश पर आधारित प्रश्न, तो ये आपको जनरल हिंदी के अंतर्गत पढ़ना है। इसके बाद अगर बात करें जनरल इंग्लिश का, तो इसमें आपको verb, tense, voice, subject verb agreement, article, comprehension, fill in the blanks, adverb, error correction, sentence rearrangement, unseen passage, vocabulary, antonyms और सिनोनाइम्स, ग्रामर, आइडोम्स एंड पैराज, तो ये सारे आपको इस पर पढ़ने हैं। तो 10-10 नंबर की आपके ये दोनों जो है पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा जो पहला पार्ट है, जो पहला या कह लें कि फर्स्ट टू सिक्स पार्ट है इसमें, ये वो सारे हैं। फर्स्ट टू सिक्स पार्ट है, ये वो सारे हैं, बस आपके विषय को छोड़ के। अब आपका विषय जो है उस पर पूछे जाने वाले प्रश्न को मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पे टीजीटी इंग्लिश का है, फिर टीजीटी हिंदी। मेरे पास हिंदी के अभ्यर्थी ज़्यादा हैं तो मैं हिंदी के जो सिलेबस है उस पर चर्चा करूँगी।
तो देख सकते हैं इसमें आपको हिंदी साहित्य का उद्भव, विकास एवं हिंदी साहित्य गद्य की जो विधाएं हैं उस पर प्रश्न आएंगे। उपन्यास पर आधारित प्रश्न, कहानी पर आधारित प्रश्न, नाटक एकांकी पर आधारित प्रश्न, निबंध पर आधारित प्रश्न, यात्रा वृत्तांत पर आधारित प्रश्न, संस्मरण रेखा चित्र पर आधारित प्रश्न, आत्मकथा जीवनी पर आधारित प्रश्न और रिपोर्ताज पर आधारित प्रश्न। अब बात करते हैं काव्य खंड की। तो इसमें आपको हिंदी काव्य का विकास किस प्रकार हुआ, आदिकालीन काव्य पर प्रश्न, भक्तिकालीन काव्य पर प्रश्न, इसमें आपको निर्गुण, सगुण और सूफी काव्य आपको पढ़ना है। फिर आपको रीतिकालीन काव्य पर प्रश्न पूछे जाएंगे और आधुनिक कालीन काव्य पर प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपको भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया, तो प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, समकालीन कविता, तो इनसे प्रश्न पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं हिंदी भाषा का विकास एवं व्यवहारिक व्याकरण। तो व्याकरण में क्या क्या आपको पढ़ना है? हिंदी भाषा का विकास, इसकी उपभाषाएं एवं बोलियां, देवनागरी का विकास, देवनागरी लिपि एवं उसका विकास, वर्ण विचार, उच्चारण, वर्तनी एवं संधि, शब्द विचार और शब्द रचना, जिसमें आपको पर्याय, विलोम, अनेकार्थक, श्रुति सम, भिन्नार्थक शब्द इत्यादि, विकारी अविकारी शब्द, वाक्य रचना, रचना और अर्थ के आधार पर, फिर पद परिचय, इसके अलावा अलंकार, शब्द शक्तियाँ, मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश एवं पद्यांश। इसके बाद संविधान में हिंदी की स्थिति, संपर्क भाषा हिंदी, प्रयोजन मूलक हिंदी, कार्यालय हिंदी, मानक हिंदी। तो ये सारी चीज़ें आपको टीजीटी हिंदी के लिए पढ़नी है और ये आपका संपूर्ण सिलेबस है EMRS TGT का। तो हिंदी का जो संपूर्ण सिलेबस है, जनरल से लेके हिंदी विषय तक, उन सभी के बारे में मैंने आप सभी को बताया। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। किसी वीडियो संबंधित कोई टॉपिक से संबंधित जानकारी चाहिए तो वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।